बिसमिल्लायरमान रहीम, असलाम अलेकों फ्रेंद फैमली, कैसे आप सब उमेद करते हैं, आप सब बिल्कुल ठाक होंगे, फर्स क्लास होंगे, तो आज हम बनाने जा रहे हैं, वो है आलू चिकन की टिकिया, जिसके लिए इंग्रीडियन्ट्स डिस्प्ले पर मौझूद हैं अस नहीं एक के चुह हैं तो बढ़ते हैं, सबसे पहले हम दे लिया हैं मिदेट लिए हम आप तो चप जिरीड और दो मीडियम tunis के टमाटर को चॉप कर लिया है, और साथ ही डो मीडियम साइज के प्यास को भी चॉप कर लिया है, दो लिए हमने इसमें लेमन, दो ही बिर्च ली हैं जिनने हमने अच्छे से काट लिया है और साथे साथ इसमें हमने एक किलो के करीब आलू लिया है और इनने हमने बॉल करके इनकी उपर वाले स्कीन को पील ओफ कर लिया है बढ़ते हैं जनाब मसालों की तरफ मसाले में सबसे पहले हमने लिया है लान मिर्श का पाउडर हाफ टेबल स्पून ही हमने लिया है इसमें चिली फ्लेक्स उसके बाद half tablespoon हमने इसमें गरम मसाला लिया और half tablespoon हमने इसमें जीरा लिया है half teaspoon sugar add की है और one fourth teaspoon हमने इसमें healthy add की है और चोथा जो बाउल है उसमें one tablespoon को ये अडर पाउडर और one teaspoon हमने काले मिट्स नमक लिया है Guys अगर आप भी मेरी तरह tablespoon और teaspoon में confuse हो जाते हैं तो बिलकुल मैं बहुत confused होती हूँ तो tablespoon actually खाने का चमच होता है और teaspoon चाय का चमच होता है tablespoon usually teaspoon से बड़ा होता है चमच में आपको दिखा रही हैं अगर आपके पास महीरिंग प्रॉप्स ना होँ तो आप ये चमच उसकर सकते हैं the right one is tablespoon and the left one is teaspoon बारी आती है आलो को मैश करने की तो चले मैश करना start करते हैं मेरे पास तो ये मैशर है अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप हातों का इस्तवाल भी कर सकते हैं गाइस पोटेडोस को हमने कर लिया है मैश ना इस टाइम कि अब हम इसमें बागी इंग्रिजियेंट्स लाइन वाइस आड़ करते जाएं सबसे पहले हम इसमें आड़ करेंगे अनियन्स फिर हम इसमें आड़ करते हैं टोमेडोस और एड़ चिकन फिर डाले हम इसमें मिर्चे अब हम अड़ करेंगे लेमन लेमन हमने स्कुीज कर दिये बढ़ते हैं मसालो की तरफ सबसे पहले हम लेए चीली फलेक्स एर लाल मिर्च का पाउडर अब Hamis करेंगे गरम मसाली और जीरू फिर पैर हम इसमें करेंगे हल्दी और शुगर जैसे मैंने शुगर एड़ की है प्लीज डोंट गेट कन्फ्यूज़ यह मैंने कोई अपनी टिकिया मीठी करने के लिए आड़ नहींगी इससे टेस्ट में इन्हांसमेंट आती है और साथ ही साथ जो वेटरबल्स है उनका कलर बिलकुल बैसा ही इंग्रीडियंट्स तो हमने आड़ कर लिया है अब बार्यातिया इस अच्छे से मिक्स करने की ऐसे जी तो सारे इंग्रीडियंट्स को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और अच्छे टाइम के अब हमेने तिकियों की शेप में कन्वर्ट कर लें स्टे ट्यूंड यह देखे जनाब हम तिकी बना रहे हैं पिलकुल इसको हाथ से शेप दे रहें और अब हम इसे गौल कर रहें जी जणा तो mixture को हमने मिक्सेट कि हमें के shape में tv मॉल्ट कर लिया है , तो और टिकियां भी बना सकते हैं , लैकिन और यहाल हम्मे भी इतनी ही की need आप चाहें तो इसे बाकी मिक्चिर बचा आप इसे बर्गर में भी उस कर सकते हैं इसके सैंड़ुचिस भी बना सकते हैं ये मेटीरियल वेस्ट नहीं जाएगा ओवरॉल मैंने का ये मतलब है आई अब हम फ्राइ करते हैं तो जी ले लिया है हमने एक पैन अब इसमे आट कर आप कोई भी ओल ले सकते हैं कोकोनट ओल मस्टर्ड ओल ओलिव और एनी ओल यू कन है और हमने अहली के आंचे पे रख दिया है फ्राइ होने के लिए इसके कोटिंग प्रोसेस की तरफ हम बढ़ते हैं तीकिया तो हमने बना ली थी जनाब अब हमने उसकी कोटिंग करनी है क परने के लिए डिस्प्ले पर इंग्रीट सापके सामने है हैं अब हम आपको कोटिंग कर और दिखाएंगे लिए यह पने दो अंडे थी थी टेबस पूंन पेसल लिया है साथीos फां हमने फिन एंचे हम जेरा लिया है वह भी हम इसमें एक आड़ करेंगें अब हम बात करे यह लेंगे इसकी विसकेंग एसे थेंट लेंगे आप इसे ने पनाली जीए है इसे मैंटीरियल तो भी जाएए मिस्क तो कर दें लिया था लेकिन यह बहुत थिक था इसको थोड़ से थोड़ से क्रीमी करने के लिए दिए लिए इसमें 2 से 3 चमळ दूद भी डाल दिये हैं आप चाहें तो कर सकते हैं बट अगर आप इसमें दूद एड करते हैं तो यह दिखिए कंजिस्टेंजी कुछ इस तरह की हो जाएगी तो आपका यह कोटिंग बिल्कुल लड़ी है तो आप इसे फुर्दर प्रॉसेसिंग के लिए यूज कर सकते हैं साइड पर शाय जों हमने रखा था हो हो गया, गरमकारी थाम नाइट फ्राइट time यह दिखे जनाब तिककियां हो रही है तो इससे थे फ्रज़गाए इसे फ्लिप्त करेंगे अब हम इसे फिलिप करने वाले हैं इसकी एक साइट सब्सक्राइब हो चुकी है यह देखिए ज्युणाब सारी हमने फिलिप कर दी है एक साइट से बहुत बधा शेती फ्राइब हो चुकी पेड करते चानी इसकी दूसरे साइट को अच没有 Прाइय होने का जी जनाब तो यह तिकिया फ्राइ करके इसको हमने देदी है फाइनल लोग hope you guys are liking it please please आप इसे ट्राइ किजिए बहुत यूमी बहुत तेस्टी लोग है look how crispy it is oh my god guys you have to try this okay मिलते हैं आप से एक लिए वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफेश